नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सोनू कुमार आज आपको बताने वाला हूँ एल्कासूल सिरप के बारे में। इसके यूज, इसके साइड इफ़ेक्ट और इसका लेने का सही तरीका आज मैं आपको बताने वाला हूँ। एल्कासूल सिरप का यूज जो किया जाता है, जैसे कि यूरिन ब्लेडर में इन्फेक्शन, पेशाब लगकर आता है या पेशाब के रास्ते जलन हो जाती है, माताएं बहनों के पेशाब के रास्ते डर्मेटाइटिस एलर्जी हो जाती है, छोटे छोटे दाने हो जाते हैं और उसमें खुजाई लगती है टॉयलेट करते समय। आज मैं आपको ये सब बताने वाला हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपको किसी भी मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट्स बॉक्स में बताएं। आइए अब बात कर लेते हैं एल्कासूल सिरप के बारे में। एल्कासूल सिरप जो होता है यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकता है और इसको लेने के लिए आपको किसी डॉक्टर के पर्चे या किसी डॉक्टर की सलाह की ज़रूरत नहीं होती है। यह आपको बगैर डॉक्टर के पर्चे के भी मिलने वाला सिरप है, जिसकी प्राइस होती है नब्बे रुपये और यह हंड्रेड एम एल में आता है और मेरे पास जो है ये ऑरेंज फ्लेवर में है। ये ऑरेंज फ्लेवर में आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकता है। ईच पाँच एम एल, ये पाँच एम एल का ढकना जो होता है इसमें ये डिसोडियम हाइड्रोजन जो होता है ये एक पॉइंट थ्री ग्राम होता है। ये पाँच एम एल में एक पॉइंट थ्री ग्राम आता है। इसका यूज जो किया जाता है वो किया जाता है जैसे कि पेशाब के रास्ते जलन रहती हो, पेशाब रुक रुक कर आता हो, लग कर आता हो या यूरिन ब्लेडर में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो या हमारे ये पेडू जो होते हैं इनमें दर्द रहता है तो इसका यूज उसमें भी किया जा सकता है। पेशाब नहीं आता है, पेशाब का प्रेशर सही ढंग से नहीं होता है तो आप इसका यूज जब भी कर सकते हैं। डी सोडियम हाइड्रोजन जो होता है ये हमारे यूटीआई ब्लेडर में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन रहता है या माताएं बहनों के टॉयलेट के रास्ते जलन रहने लगती है, टॉयलेट लग कर आता है या हल्की हल्की दाने से हो जाते हैं और उनमें एलर्जी लगने लगती है या खुजली लगने लगती है जब टॉयलेट किया जाता है तो आप इस सिरप का यूज कर सकते हैं, क्योंकि यूरिन ब्लेडर में जो इन्फेक्शन होता है वो गर्मी के कारण होता है और एल्कासूल सिरप जो होता है ये उस गर्मी को ख़त्म करता है और जड़ से ख़त्म करता है। इसकी डोज जो होती है वो होती है एक गिलास पानी में आपको ये दो ढकने डालकर पीनी है। ये पाँच एम एल का ढकना है और ये आपको दो ढकने डालकर उसमें पीनी होती है। गिलास आप चोखा बड़ा ले सकते हैं जिसमें ढाई सौ से तीन सौ ग्राम पानी आ सकता है और टेन एम एल सुबह दोपहर शाम डालकर उसमें आप इसका यूज कर सकते हैं। एल्कासूल सिरप यूरिन ब्लेडर में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो यह उसके लिए बहुत ही अच्छा सिरप माना गया है। इसका यूज एक बीमारी में और किया जाता है जैसे कि गुर्दे में पथरी होती है और आपको टॉयलेट लगकर नहीं आता है, आपकी नलकी में पथरी आ जाती है, टॉयलेट वाली नलकी में पथरी आ जाती है और आपको टॉयलेट में प्रॉब्लम होती है जैसे कि दर्द रहता है या ब्लड आने लगता है टॉयलेट के रास्ते और उसमें दुखन रहती है, तो आप इस सिरप का यूज जब भी कर सकते हैं।
तो आप इस सिरप का यूज़ जब भी कर सकते हैं। अगर आपके गुर्दों में पथरी रहती है तो यह आपके लिए बहुत अच्छा सिरप है। आप एल्कासूल सिरप का यूज़ ज़रूर कर सकते हैं। जैसे कि आपके गुर्दे में पथरी रहती है, दर्द रहता है और आपको टॉयलेट के रास्ते टॉयलेट खुलकर नहीं आता है और आपको ब्लड की शिकायत रहती है और आपका प्रेशर सही तरीके से नहीं आ पाता है तो आप इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। इसकी डोज जो होती है वो होती है ten M L three time, सुबह दोपहर शाम आप इसका यूज़ कर सकते हैं। एक गिलास पानी में डालकर आपको इसका यूज़ करना चाहिए। और अगर आपको ये सब प्रॉब्लम रहती है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। प्रेगनेंसी में महिला इसका यूज ना करे, क्योंकि अगर आप प्रेगनेंसी में आपको ये सब प्रॉब्लम रहती है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह से इसका यूज करें, क्योंकि यह प्रेगनेंसी में नुकसान देने लायक सिरप रहता है, क्योंकि इससे आपके बच्चे को प्रॉब्लम रहता रह जाती है या आपको कुछ ब्लीडिंग हो सकती है। तो इसी कारण आप अपने डॉक्टर की सलाह से इसका यूज़ करें। अगर आपको भी ये सब प्रॉब्लम रहती है जो मैं आपको बता चुका हूँ, जैसे कि यूरिन ब्लेडर में इन्फेक्शन, टॉयलेट के रास्ते इन्फेक्शन या पेडुओं में दर्द रहता है टॉयलेट के कारण, तो आप इस सिरप का यूज़ जब भी कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। और हाँ, मैं आपको एक बात बताने वाला हूँ, अगर आपको किसी भी मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट्स बॉक्स में बताएं। Thank you for watching my new video.